भारत माता की भारत माता की भारत माता की आज उत्षा का दिन है उत्षा का दिन है ये उत्षा भारत के लोग तंत्र के लिए है मैं इन चुनाओं में हिस्सा लेने वाले सभी मतदाताओं को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ उनके दिनने के लिए मतदाताओं का आभार व्यक्त करता हूँ विशेश रुप से अमारी माताओं वहनों ने अमारे युवाओं ने जिस प्रकार भारतिये जनता पार्टी को भरपूर समर्धन दिया है वो अपने आप में बहुत बड़ा संदेश है मुझे इस बात करनी संतोस है कि फर्स्ट टाइम बोटरस ने बड़ चड़कर मतुदार में हिस्सा लिया और भाजपा की जीत पक्की की चुनाओ के दोरान भाजपा के कारकरताओं ने मुझे से बादा किया था कि इस बार होली दस मार्ट से ही शुरू हो जाएगी अमारे करमट कारकरताओं ने ये विजे द्वश भहरा करके इस बादे को पूरा करके दिखाया है मैं भाजपा के सभी कारकरताओं की भूरी भूरी प्रसंशा करूंगा जिनोंने दिन राद देखे बिना इन चुलाओं में कड़ी महनत की हमारे करकरता जनता जनारदन का दील जीतने में जनता जनारदन का विश्वार जीतने में सफल रहे और पूरे पार्टी का नित्रू को जिनों ने किया कारकरताओं ने को जिनों ने लगातार मार्जशन किया ऐसे हमारे राष्ट्रिय अध्यक्ष्य शिमान जगत्रगाद नंद्या जी को भी कि मैं बहुत बहुत अभी नंदर करता हूं बहुत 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 बदाई देता हूं पार्टी के हर छोटे मोटे जभी कारकरताओं ने उनके अथक परिस्रम से आज एंडिये के लिए जीत का चौका लगाया है साथियों उत्तर पदेश ने देश को लेकिन पाँच सार का कायकाल पुरा करने वाले किसी मुख्यमंत्री के जोबारा चुने जाने का ये पहला उदारन है करने देशाने शाथियों आज़ियों आज़ियों पोड़ी जोङे जोबाएं कुट्टा पुदेश में 37 साल बाद कोई सरकार लगातार दूसरी बार सत्ता में आई है इन राज्य यूपी गोवा और मनिपुर में सरकार में होने के बावजूर बीजेपी के बार्ट शेहर में बृत्ति हुई है गोवा में सारे जिट्पुल घरत निकल गए और वहां की जन्ता ने तीसरी बार सेवा करने का मोका दिया है लग्सां तक सक्षा में रहने के बाद भी राज्य में बीजेपी की सीटों की संख्या बड़ी है उत्रा खंड में भी भाजपाने नया इतिहास रचा है राज्य में पहली बार कोई पार्टी लगातार दूसरी बार सक्ता में आई यानि सीमा से सटा एक पहाड़ी राज्य एक समुद्र कटिय राज्य और एक मागंगा का विशेश आशिरवार प्राप्त एक राज्य और पुर्वोत्तर सीमा पर एक राज्य भाजपा को चारों दिशाओं से आशिरवाद मिला इन राज्यों की चुनोतियां भिन्द है सबकी विकास की आता का मार्ग भिन्द है लेकिन सबको जो बात एक सुत्र में पिरो रही है वो है भाजपा पर विश्वास भाजपा की निती भाजपा की नियत और भाजपा के निड़ों पर अपार विश्वास साथियों ये चुनाव नतीजे भाजपा की प्रो पूर प्रो एक्टिव गवर्नन्स पर एक प्रकार से बड़ी मजबूत मोहर लगाते हैं पहले जन्ता अपने ही हग के लिए सरकार के दरवाजे खटखटा कर ठक जाती थी बिजली पानी गैस टेलीफोन बहुत बुनियादी सुविदाओं के लिए सामान ने जरुतों के लिए सरकारी दप्तरों के चक्कर काटने पड़ते थे पैसे देने पड़ते थे कुछ साधन संपन लोगों तक सुविदा पहुँचने के रास्ते अलग थे पहुँच जाती थी देश में गरीबों के नाम पर गोशनाएं बहुत हुई योजनाएं भी बहुत बनी लेकिन उस योजनाओं का जो हकदार था जिस गरीब का उस पर हक था उसके लिए यह हक उसको मिले बिना परेशानी को मिले उसके लिए गुड गवर्नेंस डिलिवरी इसका बड़ा महत्व होता है लेकिन भाजपा इस बात को समझती है और मैं लंबे अर्से तक मुख्यमंत्रित के नाते काम करके आया हूँ इसलिए मुझे पता है कि आखरे इंसान के सुविधा के लिए कितनी मेहनत करनी चाहिए बीते वर्षों में हमने गवर्नेंस डिलिवरी गवर्नेंस डिलिवरी सिस्टिम तो बहतर किया ही कि साथ साथ पूरी प्रक्रिया में पारदर्शिता भी लाए है भाजपा गरीब को भरोसा देती है कि प्रते गरीब तक सरकार ने निर्ने की हुई सुविधाये जरूर पहुचेगी और मैं गरीब के घर तक उसका हक पहुचाए बिना चैन से बैठने वाला इंसान नहीं कि दो दसक से भी जादा समय तक हेड़ अप गवर्मेंट के रूप में सेवा करने का मुझे सौभागे मिला है सरकार में कितनी दिक्कते होती हैं गवर्नेंस में कितनी दिक्कते होती हैं इसको भली भाती जानता उसके बावजुद भी मैंने एक ऐसी हिम्मत की हैं शायद शायद कोई न कर पाएं और वो हिम्मत मैंने लाल किले से 15 अगस को मेरे भाशन में उसको व्यक्त किया था मैंने कहा था कि अब भाजपा को जहां जहां सेवा करने का मूका मिलेगा हम हर योजना के जो हकदार है उनके लिए 100% saturation याने काम को शत प्रतीशत पुरा करना हर गरीब तक हर सरकारी योजना का लाप पहुचाना ये शत प्रतीशत की कलपना करना दो दसक से जादा समय सरकार का काम करने के बाद मैं कहता हूँ ये बहुत बड़ी हिम्मत की है मैंने और ये हिम्मत मैंने इसले की है कि जब इमानदारी होती है नियत साफ होती है गरीबों के प्रती करुणा होती है देश का कल्यान यही जीमन का मंत्र होता है तो फिर ऐसे निरने करने की ताकत पैदा होती है हम हर गरीब तक पहुँचेंगे हम हर गरीब तक पहुँचेंगे शचत प्रती शचत लाभार्थियों तक पहुचेंगे भाई और बेनों आज मैं देश की महलाओं हमारी बेहन बेटियों को विशेश रुप से नमन करता चुनाओं के नतिजों में मेरी इन माताओं बेहनों का बेटियों का बहुत बड़ा योगदान है यह हमारा सोभाग्य है कि भाजबाको बेहनों बेटियों माताओं ने इतना स्नेह दिया है इतना आशिदवाद मिला है जहां जहां महला मतदावता होने पुरूसों के मुकाबले ज़्यादा वोड किया है वहाँ बीजेपी को बंपर जीत मिली है एक प्रकार से हमारी माताओं बेहने हमारी बेटियां हमारी इस्तरी शक्ती भाजबाकी जीत की सार्थी बनी है मैं जब गुजरात में था तो कभी-कभी कुछ ऐसी घटना हो जाती थी कि लोग चिंता करते थे मोदी जी आपकी सुरक्षा का क्या आप चिंता क्यों नहीं करते अपने आपको क्यों समालते नहीं है तो मैं एक ही जवाब देता था कि कोटी-कोटी माताओं का स्त्री शक्ती का मुझे सुरक्षा कबच मिला हुआ है साध्यों भारत की माता है बहन बेटियां निरंतर भाजपा पर विश्वास कर रही है उनको पहली बार विश्वास मिला है कि देश की भलाई के लिए अब पुरानी गिसी पिटी रेकॉर्ड छोड़के देरा ने सिरे से सोचना सुरू की है इस देश के लिए बड़ी दुख की बात है मैं स्वयम बाद दुख अनुभव करता था जब यह ज्यानी लोग यूपी की जनता को सिर्फ और सिर्फ जाती बात के तराजू से तोलते थे जाती बात की द्रश्टी से देखते थे मैं सबस्ता हूं कि उत्तरपदेश के नागरिकों को जाती बात की बाड़ा बंदी में बात करके वे उन जातियों का अप्मान करते थे उन नागरिकों का अप्मान करते थे पूरे उत्तरपदेश का अप्मान करते थे कुछ लोग ये कहकर यूपी को बदनाम करते हैं कि यहां के चुनाव में तो जाती ही चलती है लेकिन भाईयो भनो उत्तर प्रदेश के लोगों ने दिखा दिया है 2014 के चुनाव नतिजे देखें 2017-2019 के नतिजे देखें और फिर 22 में भी देख रहे हैं हर बार यूपी के लोगों ने सिर्फ और सिर्फ विकास बात की राजनीती को ही चुना है यूपी के लोगों ने इन लोगों के ये सबक दिया है और ये सबक उनको सिखना होगा यूपी के गरीब से गरीब व्यक्ति ने यूपी में गाउं में रहने वारा वेक्ति हो पढ़ा लिखा हो या अनपढ़ हो यूपी के हर मद्दाता ने हर नागरिक ने एक सबक दिया है कि जाती की गरिमा जाती का मान देश को जोड़ने के लिए होना चाहिए देश को तोड़ने के लिए नहीं होना चाहिए और ये करके दिखाया है चार चार चुनावों मैं करके दिखाया है वैसे आज मैं ये भी कहूंगा कि 2019 के चुनाव नतीजों के बाद कुछ पॉलिटिकल ग्यानियों ने कहा था 2019 में जब लोग सबामें दुबारा जीत करके आए तो इस ग्यानियों ने कहा था कि परिश दोजार उनीस के जीत में क्या है ये तो 2017 में इतना हो गई थी क्योंकि 2017 में यूपी का रिजल्ट आये था मैं मानता हूं इस मार भी कि ये ज्यानी जुरूर कहने की हिम्मत करेंगे कि दो हजार बाइस के नतीजों ने दो हजार चोबीस के नतीजे ताय कर दिये हैं हुआ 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 है अधी पंजाब के भाजपा कार करताओं की भी विशेश प्रसंसा करूँगा उन्होंने विप्रिक परिस्थितियों में जिस प्रकार पार्टी का जण्डा बुलंद किया है वहाने वाले समय में पंजाब में भाजपा की मजबुती को देश की मजबुती को एक अहम स्थान के रुपे विक्सित करेंगे ये मेरा पुरा विस्पास है पंजाब में भाजपा एक शक्ति के रुपे उपर नहीं है यह मैं अपनी आँखों के सामने देख रहा हूँ दोस्तों सीमा वर्ती राज्य होने के नाते पंजाब को अलगामवादी राजनीती से सतर कर रखना भाजपा कार करता जान की बाजी लगा करके भी इस काम को करता रहेगा आने वाले पांच सालों में भाजपा का हर कार करता वहाँ इस दावित्व को जौर सोर से निभाने वाला है ये विश्वास मैं पंजाब की जनता को आज देना चाहता हूँ साथियों ये चुनाव ऐसे समय में हुए है जब दुनिया सो साल के सबसे बड़े कोरोना जैसी महामारी के संकट से लड़ रही है पुरी मानवजाद पुरा विश्वा सो साल मैं ऐसी बिमारी नहीं देखी ऐसी मुसिबत से लड़ना नहीं पड़ा है ये जैसे कुछ कम था तो युद्ने भी विश्वा की चिंताएं बढ़ाई है इन परिस्थितियों में दुनिया भर की सप्लाई चेंड चिंद भिल्ल हो गई है दो साल से सप्लाई चेंड पर बहुती विपरित प्रभा हुआ और युद्ध ने उसमें और जोड़ दिया इन चुनोतियों से निपतने के लिए भारत ने जो कदम उठाए आर्थिक स्तर पर जो फैसले लिए गरीब कल्यार के जो फैसले लिए उन सभी ने भारत को सम्वल कर आगे बढ़ने में बहुत मदद की भारत बच पाया है क्योंकि हमारी नीतियां जमीन से जुड़ी रही हमारी नीतियां जमीन से जुड़ी रही और हमारे प्रयास निष्ठा और नियत की पट्री पर अभिरत आगे बढ़ते रहे जहां जहां डबल इंजिन की सरकार रही वहां पर जनता के हितों की डबल सुरक्षा हुई और विकास के कारियों की गति भी तेज हुई इस समय जो युद्ध चल रहा है उसका प्रभाव प्रत्यच्छ और प्रोक्ष रूप से दुनिया के हर देश पर पढ़ रहा है भारत शांती के पक्षमे है बातित से हर समस्या को सुल जाने के पक्षमे है लेकिन जो देश सीथे जंग लड़ रहे है भारत का उनसे आर्थिक दरश्टी से सुरक्षा की दरश्टी से सिछ्षा की दरश्टी से राजनीतिक दरश्टी से नाता है बारत की बहुत सारी जरुरतें इन देशों से जुड़ी हुई है बारत बाहर से जो कच्चा तेल मंगाता है पाम ओयल मंगाता है सनफ्लावर ओयल मंगाता है उसकी कीमत भी अंतराश्तिय बाजार में बहुत तेजी से बढ़ रही है कोईला हो, गैस हो, फर्ट्रिलाइजर हो सभी की कीमतों में पूरी दनिया में कल्पना बाहर का उच्छाल आ रहा है युद्द के कारण पूरी दुनिया में महिंगाई बढ़ रही है विकासिल देशों को विशेश रुप से कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है साथियों, इस वैस्विक संदर्ब में, इन कठिनाईयों के बीच इस बाहर के बज़ेट पर नज़े डाले, तो एक विश्वास परदा होता है देश, आत्म, निर्भर, बारत, ब्यान के मार्ग पर आगे बढ़ रहा है इस भावना को इस बाहर के बज़ेट से और उर्जा मिली है और मैं मानता हूँ कि दुनिया भर में बने, निर्माण हुए इस विप्रित मातावर में उथल पुथल से भरे माहोल में, अनिस्चित्ता से भरे माहोल में भारत की जन्तों ने, विशेश करके, उत्तर पुदेश जैसे राज्यों ने, अपनी दूर द्रश्टी का परिचए दिया है भारत के मतदाताओं ने, जिस तरह इन चुनाओं में, स्थीर सरकारों के लिए वोड दिया वो इस बात का प्रतिमिम है, कि लोकसंत्र भारतियों की रगों में है लेकिन भाई और बेहनों, आज इस अवसर पर, मैं देश के सामने, अपनी कुछ चिंताएं भी रखना चाहता हूँ देश का नागरिक तो, बहुत जिम्मेदारी के साथ, देश के हित में, अपना काम कर रहा है जब भी उसको अवसर मिलता है, वो जिम्मेदारी के साथ पेश आता है देश का सामने, नागरिक राश्ट निर्माण में जुटा है लेकिन हमारे हाँ कुछ लोग लगातार राजनीती का स्तर गिराते जा रहे है कुरोना के इस समय में भी हमने देखा है कि इन लोगों ने देश वास्यों को गुमरा करने की लगातार कोशिश की वैक्सिनेशन के हमारे प्रयासों की दुनिया प्रसंसा कर रही है लेकिन इस पवित्र कारिय पर मानवता के कारे पर सेवा के कारे पर भारत की वैक्सिन पर भी सभान उठाए गई दुर्भाग्य की बात है जब युक्रेन में हजारों भारत ये विद्यारती हमारे चात्र हमारे नागरी फसे हुए थे तभी तभी बेश का मनोबल तोड़ने की बात हो रही थी जो वहां फसे थे उनके परिवारों के चिंता बढ़ाने का काम हो रहा था ये लोग उन बच्चों में और सुरक्षा की भावना बढ़ा रहे थे यहां उनके परिवार वालों की चिंता बढ़ा रहे थे इतना ही नहीं इन लोगों ने आप्रेशन गंगा को भी प्रदेश वाद की बेडियों में बांधरे की कोशिच की हर योदिना को हर कारिय को छेत्रवाद प्रदेश वाद जातिवाद संप्रदावाद का रंग देने का प्रयाश भारत के उजवल भविश के लिए बहुत बड़ी चिंता का भी शाय है साथियों इन चुनावाँ में मैंने लगातार विकास की बात की गरीबों को घर गरीबों को राशन वैक्सीन आधोनिक इंफ्रस्रक्चर हर भी शेपर भाजपा का विज़न लोगों के सामने रखा इसके साथ ही जिस एक बात पर मैंने सबसे ज़्यादा चिंता जताई थी वो थी गोर परिवार बात मैंने राज्चों के लोगों को बताया कि कैसे मैं किसी परिवार के खिलाब नहीं हूँ नहीं मेरे किसी की व्यक्ति के दुश्मनी मैं लोग तंतर की चिंता करता हूँ और मैं सभी ज्यादियों को कहता हूँ जरा लोग तंतर के तराजु पर इन चीज़ों को तोल के देखो और मैंने लोगों को बताया कैसे परिवारबादी राजनीती ने उनके राज्च का कितना नुक्षान किया है राज्च को पीछे ले जा रहा है और मुझे खुशी है कि मतदाताओं ने इस बात को समझते हुए भी इस चुनाओं में अपना भोट रिया है लोग तंतर की ताकत को मजबूत किया है साथियों यह लगातार बहस बहुत जरूरी है भारत जैसे लोग तंतर में और देश को जिस उंचाई पर ले जाना है उसको ध्यान में रखते हुए जिन मुद्धों को मैं उठा रहा हूँ उसको निर्पेजबाव से बहस होना जरूरी है भारत में परिवार वादी राजनीती का यह मेरे शब्द लिख करके रखिये दोस्तों एक नए एक दिन एक नए एक दिन ऐसा आएगा जब भारत में परिवार वादी राजनीती का सुर्यास्त यह देश के नागरी करके रहेंगे इस चुनाओं में इस चुनाओं में देश के मतधाताओं ने अपनी सुजबुज का परिचेश दिखाते हुए यह क्या होने वाला है इसका इशारा कर दिया है साथियों आज एक और विशे में देश के लोगों के सामने रखना चाहता हूँ यह विशे हैं ब्रस्ताचार के खिलाब कारवाई को रोकने की साजीश आप मुझे बताईए साथियों क्या ब्रस्ताचार के खिलाब कारवाई होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए कि ब्रस्ताचार करने वालों पर कड़ी कारवाई होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए ये ब्रस्ताचार रूपी दिमाग देश में से नस्त होनी चाहिए और नहीं होनी चाहिए साथियों हमारे देश में ब्रस्ताचार के खिलाफ लोगों में ब्रस्ताचारियों के खिलाफ ऐसे लोगों के प्रती एक भैंकर नफ्रत का भाव रहता है देश की घाड़ी कमाई को लूट कर अपनी तीजोरी भरने की ये प्रबृती कुछ लोगों की पहचान के साथ जुड़ गई है भारतिय जनता पार्टी दोहजार चौदा में एक इमांदार सरकार का वाइदा करके चुनाव जीती थी और हमारी इमांदारी को देखकर 2019 में जनता ने हमें और ज़्यादा आशिरवात दिया और देश देश हमसे अपेक्षा करता है कि मोते जी आपके सरकार तरफ प्रामानिक रहे इतना इनप नहीं है आप ही है आप ही की सरकार है जो प्रस्टाचारियों को सजा कर सकती है उन पर कठोर से कठोर कारेवाई कर सकती है है मुझे बता ये जनता की इस अपेक्षा को मुझे पूरा करना चैede कर अढूंझे जनता की आशाखानद BEN ने लेकिन आज हम देख रहे हैं जो निश्पक्ष संस्थाइं जो पुरी तरह इंडिपेड़नेंट है विए अगर प्रस्थाचार के खिलाब कारकव ही करते हैं तो यह लोग और उनका पूरा इको सिस्थीम अब प्रस्थाचारियों के रक्षा करने के लिए उन संस्थाओं को बन्नाम करने के लिए मादान में आ गए है यह देश का कितना बड़ा दुर्भाग्या है कि गोटालों से गिरे लोग एक जुठ होकर अब अपनी इको सिस्थीम की मदद से इन संस्थाओं पर ही दबाव बनाने लगे हैं जांच एजन्सियों को रोकने के लिए यह लोग अपने इको सिस्थिम के साथ मिलकर नए नए तरीके खोचते हैं इन लोगों को देश की नया पाली का पर भी बरोता नहीं है पहले हजारों करोन रुपे का प्रस्ताचार करो फिर जांच भी नहीं होने दो और जांच करें तो उस पर दबाओ मराओ यह इन लोगों की प्रवृत्ती है और देश के लोगों को एक और बात पर मैं ध्यान देना के लिए आकरशित करना चाहता हूँ यह लोग किसी ब्रस्ताचारी पर कारवाई होते ही उसे धर्म का रंग देते हैं प्रदेश का रंग देते हैं जाती का रंग देने लगते हैं यह नए दोर दरीके शुरू हुए हैं किसी माफिया के खिलाब अधालत कोई फैसला सुना देती है तो भी उसे यह लोग धर्म और जाती से जोड़ देते हैं ऐसे मैं भारत के मैं सभी संप्रदाओं से आगर्य करता हूं मैं सभी जाती पे गर्व करने वाले इमानदारों लोगों से आगर्य करना चाहता हूं उन सब को सोचना होगा कि ऐसे प्रस्टाचारियों कि ऐसे माफियां को अपने समाज से अपने सं प्रदाय से अपनी जाती से दूर करने की हिम्मत करें इससे समाज भी मजबूत होगा संप्रदाई भी मजबूत होगा और हर सक व्यक्ति का भला होगा और यूपी में यूपी में हमारी वीजय का एक कारण ये भी है कि वहां के लोगों ने कई दसकों से ऐसी राजनीती का बहुत नुक्सान सहा है मैं बनारस का साउसर होने के नाते यूपी के लोगों के प्यार और आशिरवाद ने मुझे भी यूपी वाला बना दिया मैं बनारस का साउसर होने के नाते मेरे अनुभव से कह सकता हूँ यूपी के लोग ये बात समझ चुके हैं कि जाती को बदनाम करने वालों से संप्रदाय को बदनाम करने वालों से अब दूर रहना है और राज्जी के विकास को ही सरवोच प्राश्विक्ता देनी है साथियों आजादी के 75 वे वर्ष को देखते हुए भी इन चुनाव परणामों का बहुत महत्व है भारत आजादी के अमरिक काल में प्रवेश कर रहा है यह चुनाव परणाम आने वाले 25 वर्षों के हमारे राश्ट्रिय संकल्पों के प्रति देश के मिजाज को देश के मूड को प्रतिबंबित करते हैं यहां से हम दो पट्रियों पर एक साथ तेजी से काम करने वाले हैं एक तरफ गाउं गरीब छोटे किसान लगूद नभी उनके कल्यान पर हमारा जोर है वहीं दूसरी तरफ देश के संसाधनों देश की युवा शक्ति को नए अवसर देकर हम आत्म निर्फरता के मिशन को तेज करना चाहते हैं भारत का युवा आज अपने हुनर से अपने बुद्री के बल से और अपनी क्षमता के उप्योग से दुनिया को समाधान दे रहा है दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे तेज टीका करन भ्यान आज के भारत के सामर्थ का बड़ा उदारत आज भारत डिजिटल पेमेंट सिस्टिम में आत्म निर्भर हो रहा है स्टार्ट अप के छेत्र में अपना सामर्थ बड़ा रहा है और तक्निक के छेत्र में नई नई उपलब्दियां प्राप्त कर रहा है और यह सब हो रहा है उसकी युवाश शक्ति के खारद भारत में शिक्ष्या का स्तार उच्च कोटी का हो जो देश और दुनिया की जरुतों को पूरा करने वाली वर्कफोस तैयार कर सके यह हमारा संकल्प है आज एक ऐसे नए भारत का निर्माण हो रहा है जहां आपकी पहचान आपके काम से होती है न की आपके परिवार से होती है मुझे विश्वास है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र पर चलते हुए हम अपने अपने राज्यों को नई उचाई पर लेके जाएंगे जब देश के हर राज्य का विकास होगा तो देश का भी विकास होगा और मुझे तो बै गुजरात में इतने साल काम किया दिल्ली में सरकार भारती जिंता पार्टी को अच्छा मानने वाली सरकार नहीं थी हमारी सरकार में रोड़े अटकाने के सोच वाली सरकार भी फिर भी गुजरात में हमारा मंत्र यही था भारत के विकास के लिए गुजरात का विकास साथियों हमें जुड़ जाना है एक पल भी गवाना नहीं है चुनो क्या कितनी कथिन क्यों नहों लेकिन जीतने का संकल्प उससे भी बड़ा होता है बड़े संकल्पां के साथ बड़े सपनों के साथ उंची सी उंची उंचाईयों को पार करने के इरादे के साथ देश को आगे बढ़ाना है साथियों इतना बड़ा भव्वे भी जाए भारत के उजबल भविश की ये गारंटी है मैं एक बार फिर भारत के उजबल भविश के लिए ये जो निर्णायक मतदान किया है इसलिए हमारे मतदाता अभिनंदन के बहुत अधिकाली है आईए दोनों हाथ उपर करके तालियों के गड़गड़ाड के साथ सभी मतदाताओं का विनंदन करे मतदाताओं का अभार व्यक्त करे मतदाताओं का गवरोगान करे भारत माता के भारत माता के भारत माता के भात्पा धनिवाद